दू एम्मेले आये अलग-अलग एक दिन आया एक जूसरे दिन आया और आके दोनों ने एक ही बात कही यह बीजेपी वाले आये थे हमारे पास और उन्होंने हमें तहा कि देखो भई यह थोड़ी दिन बाद तुमारे मुख्यमंत्री को हम गिरफतार कर लेंगे हमने अलड़ कर दोनों ने चुनाव लड़ा देंगे कई उपरेशन रोटस कर चुके हैं एक और उपरेशन रोटस इन्होंने कोशिश की लेकिन सभी 21 मेले इसने मना कर दिया हमारी जयंकरी के सबसे अधिक्ष मौदे अभी कुछ दिन पहले मेरे पास अधिक दो एम्मेले आये अलग-अ एक दिन आया एक दूसरे दिन आया और आके दोनों ने एक ही बात कही उन्होंने कहा कि ये बीजेपी वाले आये थे हमारे पास और उन्होंने हमें कहा कि देखो भई अब थोड़े दिन बाद तुम्हारे मुख्यमंत्री को हम गिरफतार कर लेंगे उसके बाद हमने अलड़ी 21 MLA's को संपर्क कर लिया है और 21 MLA मान गए है पार्टी छोड़ने के लिए और उसे संपर्क कर रहे हैं तो तुम भी 25 करोड रुपे देंगे और तुम भी आजाओ पार्टी में और हम अपनी टिकेट से तुमको बाद में चुनाव लड़ा देंगे और अगर कुछ और चाहिए हो तो बता दो तो उन दोनों ने आके बताया जी हमने तो इसको एकसेप्ट नी कि उनको मना कर दिया फिर हमने एक एक MLA से बात करके फोन करके संपर्क किया तो पता चला कि 21 तो नी 7 MLA को इन्होंने संपर्क किया था BJP वालोंने तो पिछले इतने सालों में एक और कई Operation Lotus कर चुके हैं एक और Operation Lotus इन्होंने कोशिश की लेकिन सभी 21 MLA ने मना कर दिया हमारी जानकारी के सबसे तो जाहे दोर पे ये पूरा जो तथा कथित शराब घुटाला ये कोई शराब घुटाला नहीं है इन्होंने कोई जाचवाच नहीं करनी इन्होंने जैसे अन्य प्रदेशों में हम देख रहे हैं एक के बाद एक पार्टियां तोड़ रहे हैं सरकारें गिरा रहे हैं केवल जूटे जूटे केस करके इनका मकसद यहां पे दिल्ली के अंदर शराब घुटाले की आड़ में गिरफतार करके आम आदमी पार्टिय के सभी नेताओं को इन्होंने गिरफतार करका है गिरफतार करके और इनका मकसद दिल्ली के अंदर सरकार गिराना है क्योंकि इन्हें पता है कि दिली में चुनाव ते जीत नहीं सकते हैं पूरी जिन्दगी में भी नहीं जीत सकते हैं दिली में चुनाव तो अब चुनाव नहीं जीत सकते हैं तो किसी भी दरह से ये इनके इन प्रकारें सरकार गिरागे और सरकार बना लो यहां पर तो लेकिन ये भी इनका उपर वाले की दया है, हमारे उपर जनता का विश्वास है, ये प्रयास इंका सफनी रहा तो दिये देखने के लिए और जनता को दिखाने के लिए कि हमारा एक भी अम्मेले नहीं टूटा, हमारे सारे के सारे अम्मेले आज भी हमारे साथ है अध्यक्ष मौदे मैं आपकी अनुमती से निमलिखित प्रस्ताव प्रस्तुत करता हूँ कि यह सदन मंत्री परिशद में विश्वा सुयक्त करता है